नमस्कार, BCN news की प्रदेश की खबरों में मैं भाग्यश्री आपका स्वागत करती हूँ। बढ़ते हैं खबरों की ओर। इस वक्त की खबर सुल्तानपुर जिले से है। जयसिंहपुर कोतवाली क्षेत्र के अंतर्गत टांडा बांदा राष्ट्रीय मार्ग पर उस समय भीषण सड़क हादसा हो गया, जहां तेज रफ्तार अज्ञात वाहन ने साइकिल सवार को रोते हुए आगे निकल गई, जिसके चपेट में आकर प्रौढ़ की घटनास्थल पर ही दर्दनाक मौत हो गई।
घटना जयसिंहपुर कोतवाली क्षेत्र के सेमरी चौकी क्षेत्र की है, जहां गुरुवार की सुबह करीब आठ बजे टांडा बांदा राष्ट्रीय मार्ग बाहर पुरलाहट मोड़ के पास से गुजर रहे साइकिल सवार को तेज रफ्तार अज्ञात पिकअप वाहन ने रौंदते हुए आगे निकल गया। घटना इतनी भीषण थी कि साइकिल सवार की मौके पर ही दर्दनाक मौत हो गई। सूचना पर पहुंचे स्थानीय लोग ने पुलिस को सूचना देते हुए खून में लथपथ शव को किनारे करवाया। मृतक साइकिल सवार की पहचान सेमरी बाजार निवासी बृजलाल 50 वर्ष के रूप में हुई है। पुलिस विधिक कार्रवाई में जुटी हुई है। घटना के बाद स्थानीय लोग में आक्रोश भी है कि टांडा बांदा राष्ट्रीय राजमार्ग पर जगह-जगह स्थित लिंक मार्गों पर स्पीड ब्रेकर न होने से गाड़ियों की गति काफी तेज होती है, जिससे अक्सर लोग काल की गाल में समा रहे हैं और महकमे के आला अधिकारी इस समस्या पर ध्यान भी नहीं दे रही है। BCN news के लिए सुल्तानपुर से प्रमोद यादव की रिपोर्ट।
जनपद हापुड़ में पुलिस और बदमाशों के बीच मुठभेड़ हुई है। मुठभेड़ में दो बदमाशों के पैर में गोली लगी है। मुठभेड़ के दौरान पुलिस का एक कांस्टेबल भी घायल हुआ है, जिसको उपचार के लिए अस्पताल में भर्ती करा गया है। वहीं पुलिस फरार तीसरे बदमाश की तलाश करी है। पुलिस को बदमाशों के पास से एक बाइक और कई हथियार भी बरामद हुए हैं।
दरअसल आपको बता दें कि पिछले कुछ दिनों से जनपद में बढ़ रहे अपराधों को रोकने के उद्देश्य से थाना बाबूगढ़ क्षेत्र में वाहन चेकिंग अभियान चला हुआ था। तभी पुलिस को एक सफेद रंग की अपाचे पर तीन लोग आते हुए दिखाई दिए, जिनको पुलिस ने रोकने का इशारा किया, लेकिन बाइक सवार तीनों लोग नहीं रुके और पुलिस पर फायरिंग करते हुए भागने लगे, जिसमें पुलिस का एक कांस्टेबल भी घायल हो गया, जिसको उपचार के लिए अस्पताल में भर्ती कराया गया। वहीं जब बदमाश पुलिस पर फायरिंग करते हुए भागने लगे तो पुलिस ने भी बदमाशों पर फायरिंग करनी शुरू कर दी। पुलिस की फायरिंग में दो बदमाशों के पैर में गोली लग गई, जिनको उपचार के लिए नजदीकी अस्पताल में भर्ती कराया गया। पुलिस ने बदमाशों के पास से एक बाइक और कई हथियार भी बरामद किए हैं। पूछताछ के दौरान बदमाशों ने कई घटना करने को भी स्वीकार किया है। BCN news के लिए हापुड़ से अनिल कश्यप की रिपोर्ट।
EWS, DG, CWSN category में बच्चों का नाम आए एक महीने से ज्यादा हो गया है, लेकिन स्कूल वाले अपनी मनमानी के चलते बच्चों का दाखिला नहीं दे रहे हैं। अभिभावक बार-बार स्कूलों के चक्कर लगा रहे हैं, लेकिन अभी तक बच्चों का एडमिशन नहीं लिया गया।
9 जुलाई 2021 को शिक्षा विभाग ने इस विषय में एक सर्कुलर भी जारी किया, किंतु उसके बाद भी अभिभावकों को स्कूलों से निराशा ही मिली है। आपको बता दें कि दुर्गा सप्तशक्ति फाउंडेशन की फाउंडर संध्या सिंह बच्चों को एडमिशन दिलाने के लिए अभिभावकों के साथ निरंतर प्रयासरत है, जिसके तहत उन्होंने अभिभावकों के साथ मिलकर डीडीई, डीओई, सीएम केजरीवाल, शिक्षा मंत्री मनीष सिसोदिया, राज्यपाल दिल्ली, डीसीपीसीआर सब जगह शिकायत की, लेकिन कोई हल नहीं निकला।
संध्या मैम आज मनीष सिसोदिया जी के आप गेट के बाहर आए हैं और एक महीना इस मामले को हो गया है। क्यों सुनवाई नहीं हो रही है? कहाँ कहाँ अभी तक आप लोग गए हैं और आज यहाँ आने का मकसद क्या है?
यहाँ आने का मकसद सिर्फ यही है कि ई डब्ल्यू एस और डी जी कैटेगरी के जो एडमिशन होने हैं वो हो जाएँ और हमें क्लियर जवाब मिल जाए, पेरेंट्स को भी जवाब मिल जाए, क्योंकि ये भी भूखे प्यासे कभी डीओई के चक्कर काट रहे हैं, कभी स्कूलों के चक्कर काट रहे हैं और कोई सुनवाई नहीं हो रही है। लगातार इतने दिन हो चुके हैं, एक महीने हो चुका है, 22 तारीख से स्टार्ट किया था हमने, आज 22 तारीख हो गई है, पूरा 1 मंथ हो गया पर कुछ भी रिजल्ट नहीं निकला। और ये ऐसे ही करते हैं, किसी की बात नहीं सुनते हैं। अब बहुत हो गया, अब इतना बर्दाश्त नहीं हो रहा है। हम चाहते हैं कि अगर इनको एडमिशन नहीं देना है तो इनको पूरा लिख के रिटर्न में देना होगा कि हम एडमिशन नहीं दे सकते, जिससे कल से सबकी उम्मीदें खत्म हो जाएं। क्योंकि पेरेंट्स हैं वो हमेशा हर दिन उम्मीद लगा के बैठे होते हैं कि आज नहीं तो कल एडमिशन हो ही जाएगा। तो मैं इनसे बस ये चाहती हूँ कि ये बाहर निकले, जनता को जवाब दें, पर बोलने से भी कुछ नहीं होगा, रिटर्न में लिख के दें।
यहाँ आने का लिए आपने परमिशन मांगी थी मैडम?
किस चीज़ की परमिशन?
क्योंकि दिल्ली में जहाँ भी प्रदर्शन होते हैं वहाँ की परमिशन मांगी जाती है।
मैंने कोई प्रदर्शन नहीं किया, ये पेरेंट्स खुद से आए हैं, मेरे पास कॉल आई तो मैं इनके साथ आई हूँ ना। ये प्रदर्शन करने आए, ये सिर्फ अपना जवाब मांगने आए थे, कोई हम नारेबाजी करने नहीं आए थे। ये तो हमने, अ, सोचा था कि चलो मिलके कुछ, अ, 20-30 लोग जाके बात करके आएंगे और शायद हमें जवाब मिल जाएगा। पर यहाँ पे जो इनकी मैडम है, सेक्रेटरी हैं, जो भी हैं, उन्होंने इतना मिसबिहेव किया है, अ, सबके साथ। और इसे ये पेरेंट्स है, ये क्या चाहते हैं? नहीं कि वोट से ये सब जीते हैं ना, तो फिर क्यों क्या कर रहे हैं ये, क्यों नहीं सुन रहे हैं?
मेरा नाम संत सिंह है जी। मैं पेरेंट्स स्टूडेंट वेलफेयर एसोसिएशन से यहाँ पर आया हूँ। मेरे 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 एक क्वेश्चन है मनीषी जी के पास कि आप जो भी ऑर्डर्स पास करती है गवर्नमेंट, शिक्षा विभाग हमारा जो भी ऑर्डर्स लाता है वो ऑर्डर्स इम्प्लीमेंट क्यों नहीं करवा पा रही सरकार? हमें इसका जवाब चाहिए कि यहाँ पर हमारी सरकार मस्त है और अभिभावक त्रस्त हैं, सड़कों पर हैं, उनकी कोई सुनवाई नहीं है। तो हमने हमने सरकार किस लिए चुनी? अगर सरकार हमारी नहीं सुन सकती तो सरकार को फिर इसमें पावर में रहने का कोई अधिकार नहीं है। पर उनको चाहिए कि या तो पावर अपनी छोड़ दें और किसी और को दें, नहीं तो सर सर इन्होंने पहले इसमें जो शुरू में बहुत सारी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस में कहा है, जैसे सरकार बनी है, कि इन्होंने बोला है कि प्राइवेट स्कूल की फ़ीस बढ़ नहीं बढ़ने दी जाएगी। पर आप बताइए कौन से स्कूल की फ़ीस रुकी है? हर साल स्कूल की फ़ीस बढ़ रही है। हाँ, पेंडेमिक में पिछले साल नहीं बढ़ी कई स्कूलों की, पर कई स्कूलों ने पिछली पेंडेमिक में भी बढ़ाई है। जब पेंडेमिक एक्ट इम्प्लीमेंट हो रखा है इस समय, तो फिर उसको क्यों नहीं माना जा रहा? सर हम बैठे हैं जब तक हम इनके साथ हैं और हमारी हमारी इनको सुनवाई करनी पड़ेगी। अगर आप नहीं सुनवाई कर सकते तो फिर आपको अपनी अपनी जो गद्दियाँ छोड़ देनी चाहिए।
जिसके बाद आज सुबह बच्चों को एडमिशन दिलाने और केजरीवाल सरकार द्वारा गरीब बच्चों को प्राइवेट स्कूलों में एडमिशन के आदेश का स्कूलों की मनमानी की शिकायत करने के लिए उन्होंने अभिभावकों के साथ मिलकर उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया के निज निवास पर शांतिपूर्ण धरना दिया, जिसके बाद दिल्ली पुलिस द्वारा उन्हें और उनके कार्यकर्ताओं व अभिभावकों को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है।
मनीष सिसोदिया जी के बाहर मकसद आने का ये है कि हम लोग इनसे सवाल पूछना चाहते हैं। हम जितने भी अभिभावक हैं वो मनीष जी से कुछ सवाल पूछना चाहते हैं। ये बैठे हुए हैं ईडब्ल्यूएस के एडमिशन के लिए, इनको आश्वासन दे दिया गया है, लेकिन एडमिशन के नाम पे कुछ नहीं हो रहा है। आज मनीष सिसोदिया जी को प्राइवेट स्कूल लॉबी पाँच करोड़ रुपए का लीगल नोटिस भेजती है और उसमें मनीष सिसोदिया जी बिल्कुल चुपचाप बैठे हैं, कोई जवाब नहीं दे रहे हैं। ये बिल्कुल एक किस्म से एक मंत्री को गाली देने वाली बात है कि एक प्राइवेट एसोसिएशन एक मंत्री को, जिनके हाथ में रोजगार मंत्रालय है, श्रम मंत्रालय है, शिक्षा मंत्रालय है, उन्हें हर एक चीज़ का पता है कि कितनी नौकरियाँ गई हैं, कितने लोगों का कितने सैलरी कटी है, कितने लोग इस टाइम पे बेरोजगार हुए हैं, बट स्टिल वो कहीं से कहीं तक स्कूल के नाम पे या पेरेंट्स के नाम पे उनसे मिलने के लिए समय नहीं दे रहे हैं। कितने एसोसिएशन, कितने पेरेंट्स यहाँ रोज आके इनका दरवाज़ा खटखटाते हैं, लेकिन इनके कानों तक जू नहीं रेंग रही है, बिल्कुल भी नहीं।
कितने महीने हो गए आप लोगों को?
सर हम लोगों को लगभग दो महीने हो चुके हैं इनके चक्कर काटते हुए कि आप कब हमारा एडमिशन कराएंगे, कब आप हमारे हम लोगों को ये जो ट्यूशन फीस का कोर्ट में केस चल रहा है इसके ऊपर निदान देंगे। हम लोगों को अपने शिक्षा मंत्री पे, अपने सीएम पे बड़ा भरोसा है, इस भरोसे को ना तोड़ा जाए, ये इनसे बिल्कुल गुजारिश है, बिल्कुल यही मांग है।
तो आज यही मांग है आप लोगों को। कितने अभिभावक आए हैं आपके साथ?
हमारे साथ यहाँ पे इस टाइम पे कम से कम साठ से सत्तर अभिभावक खड़े हैं और आज वो अपने प्रश्नों का सवाल जो है ना जवाब लेके ही जाएंगे।
मेरा नाम लोकेश कुमार है।
लोकेश जी कहाँ के हैं?
हाँ, मैं आर के पुरम से हूँ और ई डब्ल्यू एस के एडमिशन्स को लेके हम काफ़ी परेशान हैं। पेरेंट्स लगातार हमारे पास रिक्वेस्ट आ रहे हैं। ई डब्ल्यू एस के बच्चों के हमने फॉर्म्स भरवाए थे। यहाँ तो यहाँ तो कुछ कुछ ही पेरेंट्स आ रहे हैं। वहाँ स्कूलों के सामने कई कई घंटे पेरेंट्स परेशान हैं, पूरी व्यवस्था परेशान है, लेकिन जवाबदेही किसकी है? प्रशासन की। स्कूल भगा देता है तो उसकी जवाबदेही किसकी होगी? प्रशासन की। और प्रशासन यहाँ सुनने को तैयार नहीं है तो फिर लोग जाएंगे कहाँ? ना यहाँ आप सुनने को तैयार, अभी ओ एस डी आई कहती है भागो यहाँ से, वो कहती है कैमरे बंद करो भागो यहाँ से ओ एस डी को। जब हमने कहा कि आप ये बताइए किस किस हैसियत से बात कह रहे हैं, आप सरकारी नौकर होते हुए इस तरह से बिहेव कैसे कर सकते हैं, तब वो अंदर गई हैं, वरना सबको भगाने पे लगी हुई थी। तो ये अगर ये अगर हो गया है कि उनके लोग भी अगर इस तरह से मिसबिहेव करेंगे तो ये पेरेंट्स क्या करेंगे? यहाँ पहले भी <coughs> देखिए पेरेंट्स पूरे ठान करके बैठे हुए हैं कि या तो साफ मना कर दो कि हमारे बस का एडमिशन कराना नहीं है तो हम अपने हिसाब से कुछ और देखें, लेकिन आप प्रेस कॉन्फ्रेंस में दावा भी ठोकोगे कि सबका एडमिशन होगा और उसके बाद ज़मीन पे कुछ नहीं करोगे तो ये नहीं चलने वाला है।
आप लोग कब तक बैठे रहेंगे?
आप या तो हाँ करो या ना करो।
ठीक।
अब सवाल यह पैदा हो रहा है कि जब केजरीवाल सरकार ने प्राइवेट स्कूलों में ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के तहत बच्चों के एडमिशन का आदेश दिया था तो प्राइवेट स्कूल बच्चों को एडमिशन क्यों नहीं दे रहे हैं? क्या स्कूल प्रशासन को दिल्ली के मुख्यमंत्री के आदेश से कोई लेना देना नहीं है? शायद इसलिए वह उनके आदेश की अवहेलना कर रहे हैं। वहीं केजरीवाल पंजाब, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश में उच्च शिक्षा की बात करते हैं।
नमस्कार दोस्तों, BCN news 24 में आपका स्वागत है। मैं हूं ब्रजेश कुमार। आज दिल्ली में मनीष सिसोदिया जी के घर के बाहर आ, कुछ अभिभावकों ने प्रदर्शन किया। प्रदर्शन का मकसद ये था कि एक महीने से ई डब्ल्यू एस के लिए जो मजबूर वर्ग के लोग होते हैं उनके बच्चों के लिए 25 परसेंट जो प्राइवेट स्कूलों में एडमिशन की बात कही गई थी। मनीष सिसोदिया जी ने एक महीने पहले इस प्रेस कॉन्फ्रेंस को संबोधित किया था, लेकिन जो स्कूल हैं वो बात मानने के लिए तैयार नहीं हैं और अभिभावकों को बाहर निकाल दिए जाते हैं। एक महीने से ये लोग परेशान हैं, हर जगह अपना ज्ञापन दे रहे हैं, लेकिन ज्ञापन की कहीं भी सुनवाई नहीं हुई, जिसको देखते हुए सप्तशती फाउंडेशन की फाउंडर संध्या सिंह और अभिभावक के साथ मिलकर आज वो मनीष सिसोदिया जी के घर के बाहर पहुंचे और वहां पर शांतिपूर्वक प्रदर्शन किया। इस प्रदर्शन को देखते हुए दिल्ली पुलिस ने उन लोगों को अरेस्ट कर लिया और वो थाने ले गई। लेकिन इसी को देखते हुए अभिभावकों का ये कहना है और संध्या सिंह जो सप्तशती फाउंडेशन की फाउंडर हैं, संध्या सिंह का ये भी कहना है कि उत्तराखंड से लेके हर जगह दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल और मनीष सिसोदिया शिक्षा की बात कर रहे हैं, लेकिन दिल्ली में अभिभावक किस तरीके से परेशान हैं वो इन तस्वीरों में आप देख सकते हैं। किस तरीके से ये लोग बेचारे हाथों में तख्तियाँ लेकर मनीष सिसोदिया जी के घर के बाहर बैठे हुए हैं और अपनी मांगों को मनवाने के लिए एक महीने से परेशान हैं, लेकिन अभी भी इन लोगों की मांगें पूरी नहीं होती है। आगे क्या होता है इसकी तस्वीरें हम आपको दिखाते रहेंगे। BCN news के लिए दिल्ली से ब्रजेश कुमार की रिपोर्ट।
उनके खुद के राज्य में उनके ही स्कूल प्रशासन उनको ठेंगा दिखा रहा है। BCN news के लिए दिल्ली से ब्रजेश कुमार की रिपोर्ट।
BCN news की प्रदेश की खबरों में फिलहाल इतना ही। अन्य खबरों से हम आपको यूं ही रूबरू करवाते रहेंगे। देखते रहिए BCN news. नमस्कार।